नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने MPEG-4 set top box में चैनलों को मूव और One-By-One delete कैसे कर सकते हैं, क्योंकि आप में से बहुत से लोगों ने मुझसे कमेंट में रिक्वेस्ट की थी कि हमको एक ऐसी वीडियो बनाकर बताइए जिसमें हम चैनलों को मूव कर सकें और जो फालतू चैनल हैं जिनको हम देखना नहीं चाहते उनको हम डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने फेवरेट चैनलों को मूव कर सकते हैं और जो चैनल आप देखना नहीं चाहते उनको आप One-By-One कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो इसकी कंप्लीट जानकारी पाने के लिए दोस्तों आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। वीडियो पूरा देखेंगे दोस्तों तभी आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल पाएगी। और वीडियो की शुरुआत करने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर दिए। तो दोस्तों चैनलों को मूव और डिलीट करने के लिए आपको अपने सेट टॉप बॉक्स के मेन मेन्यू में जाना होगा। इसके लिए आपको दोस्तों अपने रिमोट से आपको मेन मेन्यू का बटन दबा देना है, उससे आप दोस्तों मेन मेन्यू में पहुंच जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों आपको चैनल लिस्ट में जाके टीवी चैनल लिस्ट में जाना है। यहाँ पर दोस्तों ऊपर ही आपको ऑप्शन मिल जाएंगे कि आप किसी भी चैनल को फेवरेट कर सकते हैं, लॉक कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं और एडिट कर सकते हैं। एडिट में दोस्तों आप चैनलों को रीनेम कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं One-By-One. तो मैं यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे चैनलों को मूव करना बताऊँगा। दोस्तों आप अपने अनुसार किसी भी चैनल को मूव करा सकते हैं। यहाँ पे मैं दोस्तों टेस्ट 502 को मूव करके बताऊँगा। तो इसके लिए आपको दोस्तों रिमोट से येलो बटन दबाना है। येलो बटन दबा के दोस्तों आपको जो चैनल मूव करना है उसके ऊपर आपको ओके करना है। तो मैं यहाँ पे टेस्ट 502 को मूव करूंगा। चैनल को सिलेक्ट करने के बाद में दोस्तों आपको उस पोजीशन पे जाना है जहाँ पे आपको चैनल को मूव कराना है। तो मैं यहाँ पे टेस्ट 502 को पहली पोजीशन पे लाऊंगा, एक नंबर पे। तो मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। इसके बाद में दोस्तों आपको रिमोट से इन्फो बटन दबाना है। जैसे ही दोस्तों आप इन्फो बटन दबाएंगे आपका जो चैनल है वो मूव हो जाएगा। तो ये देखते हैं दोस्तों टेस्ट 502 एक नंबर पे आ चुका है। इसके बाद मैं यहाँ पे दोस्तों एक चैनल को और मूव करके बताऊंगा। दोस्तों आप किसी भी चैनल को मूव कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डीडी रेट्रो को सिलेक्ट करूंगा, इसे मैं सेकंड नंबर पे लाऊंगा और यहाँ पे इन्फो का बटन दबाऊंगा। देखिए दोस्तों जैसे इन्फो बटन दबाया चैनल यहाँ पे आ चुका है। अब दोस्तों इसे सेव करने के लिए आपको करना क्या, आपको एग्जिट का बटन दबाना है और यहाँ पे येस पे ओके करना है। इसके बाद में दोस्तों आप बैक आ जाएंगे, वापस ये ओके करके देखेंगे तो दोस्तों आपके जो चैनल है वो सेव हो चुके हैं। जो पोजीशन पे आपने उनको रखा था उस पोजीशन पे वो चैनल आ चुके हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप चैनलों को एक एक मूव कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आप चैनलों को ग्रुप में मूव कराना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपको दोस्तों रिमोट से वापस से येलो का बटन दबाना है और उसके बाद में आपको दोस्तों चैनलों को सिलेक्ट करना है कि आप किन किन चैनलों को मूव कराना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर देखिए मैं चैनलों को सिलेक्ट करूँगा। तो दोस्तों मैं सबसे पहले यहाँ पे टेस्ट 613 को सिलेक्ट करता हूँ, टेस्ट 615 को और टेस्ट 620 को। अब इन चैनलों को मैं दोस्तों सबसे आगे ले, ले जाना चाहता हूँ, यानी कि मैं इनको तीसरे नंबर पे रखूँगा। और यहाँ पे आके दोस्तों आपको इन्फो बटन दबा देना है। इन्फो बटन दबाते ही दोस्तों ये चैनल मूव हो जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों चैनल मूव हो चुके हैं। और ये देखते हैं पहले हमने जो चैनलों को मूव किया था वो यहाँ पे आ चुके हैं और बाद में जिन चैनलों को मूव किया था वो यहाँ पे आ चुके हैं। इसके बाद में आपको दोस्तों चैनलों को अनसेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको दोस्तों एग्जिट बटन दबाना है। एग्जिट दबा के दोस्तों आपको येस पे क्लिक कर देना, ओके दबा देना है येस पे आके।
जिससे दोस्तों आपके जो चैनल मूव किए थे वो सेव हो जाएंगे। तो अब दोस्तों आप वापस जाके देखेंगे तो ये देखिए चैनल मूव हो चुके हैं। जो पोजीशन पे आपने चैनल को रखा था उस पोजीशन पे चैनल आ चुके हैं। दोस्तों आप अपने अनुसार किसी भी चैनलों को मूव करा सकते हैं बहुत ही आसानी से, चाहे आप उसका ग्रुप बना के करें या कैसे भी मूव करा सकते हैं। मैंने यहाँ पे दोस्तों आपको एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे इन चैनलों को मूव करके बता दिया। और दोस्तों अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि आप चैनलों को One-By-One delete कैसे करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऊपर दिखाई दे रहा है एडिट के लिए आपको रिमोट से ब्लू बटन दबाना है। तो रिमोट में दोस्तों आपको ब्लू बटन मिल जाएगा। जैसे आप ब्लू बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपको तीन बटन दिख जाएंगे, शॉर्ट का, एडिट का और डिलीट का। जैसे आप रेड बटन दबाएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपके सामने कुछ ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। तो इनके अनुसार आप दोस्तों चैनलों को शॉर्ट कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। और इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे एग्जिट करना है। एग्जिट करने के बाद में ग्रीन बटन दबाएंगे। ग्रीन बटन दबाने से दोस्तों आप किसी भी चैनल को रिनेम कर सकते हैं यहाँ से। तो ये देखते हैं रिनेम का ऑप्शन आपको मिल जाता है और यहाँ पे एग्जिट करेंगे। फिर आपको दोस्तों डिलीट करने के लिए ब्लू बटन दबाना होगा। ब्लू बटन दबाएंगे तो दोस्तों आपको ये ऑप्शन मिल जाएंगे। आप सेटेलाइट के अनुसार डिलीट कर सकते हैं, टीपी के अनुसार डिलीट कर सकते हैं और One-By-One delete कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे दोस्तों One-By-One delete करने हैं। तो मैं यहाँ पे चैनलों को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे तीन चैनलों को सिलेक्ट कर लिया। आप किसी भी चैनलों को सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर। और उसके बाद में दोस्तों आपको रिमोट से एग्जिट बटन दबाना है और यहाँ पे येस पे ओके कर देना है। इससे दोस्तों आपने जो चैनल सिलेक्ट किए थे वो यहाँ पे डिलीट हो जाएंगे। और दोस्तों अगर आप किसी भी चैनलों को फेवरेट करना चाहते हैं या लॉक करना चाहते हैं या स्किप करना चाहते हैं तो ऊपर आपको ऑप्शन दिख जाएंगे, उनसे आप उनको कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया है कि किस तरह से आप अपने फेवरेट चैनलों को मूव करा सकते हैं, या अगर आप कोई चैनल देखना नहीं चाहते उसको डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट भी यहाँ से कर सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है कि किस तरह से आप दोस्तों चैनलों को मूव करा पाएंगे और किस तरह से आप चैनलों को One-By-One delete कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी से संतुष्ट हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आप हमारी आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर देख पाएँ। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।